वेलकम बैक टो अलाफी गाईज, वेलकम इन आदर वीडियो फैमास अबालोजी, फोफुली कि आप लोगों ने CSIR का जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया, उसे आपने देख लिया होगा, और जो भी कैनिडेट CSIR के एक्जाम्स के प्रिफिकेशन कर रहे हैं, उनके लिए अच्छा टाइम है, नोटिफिकेशन के साथ साथ में एक्जाम्स की डेट भी रिलीज हो गई है, छे, साथ, आठ जो डेट है वो रिलीज दी गई है, CSIR के लिए जून में, तो 6, 7, 8, यह जून आपका एक्जाम्स का डेट है, इस डेट को आप लोग अपने करेंडर में टेबल करेंडर पे जहां पर भी आप स्टड़ी करते हैं, कि जो प्रॉडम्स होती है उस चीज का इशू ना हो, आप अपने फाउंग को फिल करके अपने माइंड को सेटल करेंजी और अच्छे तरीगे से बढ़ा इस स्टड़ी के अपने फोकस कीजी जितने भी कैंडिटेट से CSIR के एक्जाम्स कर रहे हैं, जैसा कि उनको अच्छ आप अच्छे तरीगे से लांसिस कीजे, आप वहां पर जब पेपर को सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हां किस लेवल का और किस टाइप को क्यों से लेवल का और किस टाइप के एक्जाम्स कर रहे होंगे तो सायद आपको प्रॉपर डिरेक्शन नहीं मिल प तरीगे से रीडाउट करें, एक हपते का टाइम अगर लगता है तो लगनी दिए कोई दिख करते हैं लेकिन आप कम से कम चार से छे जो पेपर आपके पास से लेवल है वो ऑनलाइन पे CSIR के अफसाइट्स पे आप अच्छे तरीगे से पहले प्रिपर को डाउनलूड कीज यह सरी ना अलसेस करने के बाद आप अपने जो भी स्टेडी मेटेर आप यूज कर रहे हैं आप उनको और उनकी लेवल को चतरीगे से इंप्रूफ कर सकते हैं और जो लोग CSIR के अउनलाइन क्लासेस के लिए अगर वो जोईन करना चाहते हैं जो लोग सर्ज कर रहे हैं तो क्लास चलती है क्लास कर रहे हैं या फिर उनकी प्रोग्राम चल लाए या फिर कहीं पो जॉब करते हैं तक आपके सब्सक्राइब अच्छे तरीके से बढ़ा ही हो पाती है तो मंडे टू सेटेडे अपका पूरा ले क्लास चलता है आपका 9-11 प्यम पर बाकि संडे के टाइ को क्ये Fahrson दिये जाते हैं साथ साथ आप जाए फिर टवैरे में तो पर धे होती है जो से क्लास को डिया धैẤ Ephraim को जो से तो से आप मैचाप कर पा रहे है है कि नहीं कर पा रहे है और और यह आपने काफी कंफिदेंस विल defense लिप क다रता है तो जो भी इस वीडियो में बात करेंगे प्रिवियस एर के कृस्टन्स पेपर का जो कि CSIR में आया हुए है और इसका हमारा टोपिक से बहुत सारे और क्यूशन के किस तॉपिक से मिलता है इस नंबर पहले कृश्टन साब का यही है कि तो आपसे यहां पर एक्जाम में यह जो पूछा गया है, यह जो पांच आपको यहां पर दिये गया है, उन फाइप उप्संस में से कोई एक उप्संस क्या होगा, गलत होगा, बाकि सारे स्टेट्मेंट जो होंगे वह फाइल जीनिटि ट्री को लेकर के क्या है, सबस्के वह पर यहां पास आते हैं, वह आपको पहुत सारे इंफॉर्मिशन देख जाते हैं, तो इंफॉर्मिशन कुछ इस तरीके से कि जैसे जो आपका गलत होता है, आप तो उसको पिक करते हैं information निकालते हैं जैसे जो लोग अगर PhD उजडी कर रहे हैं तो उनको अच्छी तरीके से पता होगा किसी भी बैटरिया कर आप अगर आप क्या करते हैं तो किसी भी इस पसीज का अगर आपको नॉमन क्लेचर करना होता है इंडिटिफिकशन करना होता है बैटरिया केस म का अगर इंडिया करते हैं तो आप फॉजडीटी ती का मतलब होता है किसी भी इस पसीज के जतने भी ancestors होते हैं उन सभी ancestors का जो relation है या जो आपका हमका evolutions हो रहा है उनके बारे में बताने जो representations होता है उसको आप फॉलेचिय त्री के नाम से जानते हैं तो आप से पूछा ज कि आपको सब्सक्राइब करता है या इस सब्सक्राइब करते हैं जब कि अगर सब्सक्राइब करते है लिए जा का पर दिलिद या जाए जो इसे का सब जा है यह इन तीनों के लिए टैनल और यह है जुछी बहुतAL परी नेसरो तैनल पर जो किसी भी तो detto Ник Nashu इस नमघ आप आपको सही है और आपको जाना क्या है आपको गलत स्टेट्मेंट जाना है और the more branch point that occur between the two texta the more divergent their DNA sequences should be exactly यह भी स्टेट्मेंट आपको सही है कि गब किसी फ्रांच दो भी स्टेट्मेंट आपके हैं उनकी branching आपको बहुत ज्यादा अगर होती है तो branching का divergent होता है वो बताता आपको यहां पर दिया जा रहा है जैसे मालीजे कि यह आपका क्या है राइट-hand side है अज आपका क्या है लेट-hand side है तो आपसे यही पूछ रहा है कि जो जो भी आपके रिप्रियंट के जाते हैं राइट-मोस्ट पाइंट पे एक्सिस्ट करते हैं मोर रिसेंट्ली और रहा है ज़ए जो सबसके को रहा है जिए ज़नेट-मोस्ट पाइंट करते हैं तो इससस्टेमेंट बना करके आपके CS-R में एक सवाध निएक स् publiक होता हो में एक पार्ट सी में CSIR के एक्जामे कुछन धाना श्यूर होता है दो मोर ब्रांच पॉइंट देर आर दो मोर टेक्षा अर लाइक टो डिपेंट एग्जाटली जितना ज्यादा यहां पर आपका ब्रांचिंग होगा जिसे माले यहां पर तीम ब्रांचिंग है जितना ज्यादा आपका ब्रांचिंग होगा उतना जादा क्या होगा टेक्षा होगा पहला ही जो पॉइंट आपका क्या है वह गलत है तो इस इसा प्रांच पॉइंट नहीं बताता है तो आपका क्या है गलत है और चुकि आपसे यहां पूछा गया है कि कौन सा ट्रू नहीं है तो इस हिसाब से आपका सही हो जाएगा बाकि सारे आपसे आपको फाइलजिनटी ट्री के बारे में सही है तो अपनी कॉपी में जो की आप स्टड़ी करते नोट्स बनाते हैं उन स्ट्रेक्टर को लेकर करके भी कई बार आपसे एक्जाम में सवाल पूछे जाते हैं कि इनका क्या मीन होता है तो आप इनको पहले समाझ लीजे कि हो मतलब क्या होता है और किस तरीके से यह फंक्शन को मतलब चीजों को का होता है सो ऐसे ऑर गन्स जो की बैसिकली जिनका ज जो उर्जीन होई है वो कॉमन इंस्टर से हुआ हो और जिनके आपके जो जो स्ट्रक्चर सोते हैं वह भी क्या हो सिमलर हो लेकिन फंक्शन को क्या हो डिफरेंट हो तो ऐसे ऑर गन्स को बिसकली हम क्या बोलते हैं हो मतलब होता है कि जिनका स्ट्रक्चर में क्या हो स्ट्रक ऑपते ही तो दो थिन चीजे आपको यहां पर ध्यान होगी क्या होता है वोग और होता है। जिनके स्ट्रक्चर जो वह वह फcin होने हैं तिमनоды को कि अपनी नीड करें जो functions होता होता है अलग-अलग होता है जैसे एक्जांपल के तौर पे कि हम human being का जो हाथ है hand है उनका भी आपके bones के structure आप देखेंगे तो ठीक हो सेम वही रहेगा बाकि आपके लोवर वाले जो जो जैसे तो ऐसे structures को बिसके लिए हम homologous structure के नाम से जानते हैं तो homologous का मतलब होता है that is the similar in structure, similar in origin but different in function is known as the homologous structure so यहाँ पर option number A जो है आपको क्या है that is the right answer है that means यहाँ पर आपको दिया गया है bat wings and human hand इन दोनों का है अगर आप structure देखेंगे तो यहाँ दोनों के bones में similarities होती है human hand क्या करता है कि इसीज को graphing करने के लिए यूज किया जाता है तो इस हिसाब से इनके functions क्या हो गया different हो गया लेकिन structures इनके क्या है same है so that is why basically आप यहाँ पर क्या बोलेंगे homologous structure बोलेंगे कभी-कभी आप से एक्जाम में सवाल analogous से भी पूछ देता है analogous का मतलब जास्तों इसका उल्टा हो जाता है जहां पर function क्या हो आपके same हो लेकिन उनका structure उनकी origin क्या हो different हो मतलब अलग-अलग structure या अलग-अलग parts से मिलकर के बनने वाले दो organs जोकि functions को same perform करें उनको हम basically analogous के नाम से जानते हैं जैसे यहां पर आप देखिए ओल का wings है और ornate का wings है इन दोनों के wings का आप देखेंगे structure से यह different दिखाई देगा लेकिन यह wings दोनों क्या करते हैं फ्लाइंग करने के लिए यूज होती है दोनों के दोनों के wings आपको उड़ने में क्या करते हैं help करते हैं इसी तरीके से आपके यहां पर दिए गया है कि इनका जो जैसे pad का four limb है और bird का wing है तो four limb pad का जो होता है वो basically आपको flying करने में help करता लेकिन के structures क्या होते हैं different होते हैं तो analogous का मतलब क्या होता है simple का कि इनका structure होगा origin होगी वो क्या होगी different होगी लेकिन इनके functions क्या होगी similar होगी और homologous का मतलब क्या होता है कि इनके functions होगे वो different होगे लेकिन इनका structure और origin क्या होगी same होगी तो ऐसे type के questions CSIR के exam से बहुत अच और इन एक्जाम्पल्स को पॉपी बेट भी करिए ताकि अगर आपके एक्जाम में फिर से सवाल आए तो फिर आप उसे गल्ती ना करें और नेक्स पर देखते हैं यहां पर आपको एक फीगर दिया गया है और इस फीगर में आपको फाले जिनेटी टी दिखाया जा रहा है और इस फालो जेटी से लेकर कि आपसे पूछा गया है यहां पर दो एक्सीस है एक को आपको गाये में दिखाया जा रहा रहा है और कि आपको पहले है और इस आपको पहले है जयसा के पहले देखा था कि लेफ्ट पूछ रहा है और इसके बारे पूछ रहा है इन दोनों के लिए क्या है इसको देखने के लिए आप क्या करेंगे इसकी ब्रांचिंग कहां से हो रही है यहां से हो रही है इसके बारे इसके बादे बना इन दोनों के उरिजिन जो कहां से हो रही है इस वाले पॉइंट से हो iba I पॉइंट नमबर जो 4 है वो बिसिकली सभी के लिए क्या है common ancestors यहां पर represent करता है, कौन कौन से के लिए, C के लिए represent कर रहा है, तो C और E आपसे पूछा गया है, तो C और E दो की जो अलग-अलगे species हैं, इन दोनों की origin एक common point से होई है, जो कि 4 को क्या कर रहा है, represent कर रहा है, त the two extended species that are most closely related to each other, दो ऐसे species जो की बहुत ज़्यादा आपस में क्या है, closely related है, उनके बारे में आपसे पूछ रहा है, relation निकालने के लिए आप यहां पर यह जो branching होती है, इन branching के length को आप देखते हैं, जैसे आप आप देखिए कि common sisters यहां पर यह था, इससे एक evolution इसका हुआ और एक इस species आपकी A बने, इसके बाद यहां पर यहां पर branching होई तो पहले आपका यहां पर क्या बना, A बन गया, फिसके बाद दूसरी branching होई तो आपका C और D बना, फिसके बाद तीसरा वाला क्या होगा, आपका B बना, तो यहां पर आप देखिए कि सबसे ज़्यादा पास-पास में कौन-कौन प्रेजेंट हैं, आपके C और D हैं, तो यह दोनों इस species जो हैं, बेसिकली यह common ancestor से origin होई हैं, यहां से origin होई हैं, यह वाले point से, और इन दोनों में क्या है, similarities बहुत ही ज़्यादा है, तो C और D ऐसे दो species हैं, जो कि आपके ज़्यादा-ज़्याद करते हैं, तो आपके प्रप्रेसंस बहुत अच्छी हो जाती है, और आपके पास टाइम बहुत कम है, आप अपने टाइम को अच्छे तरीके से systematic, proper वेवें आप यूज कीजे, और daily basis पे आप practice करते रहें, ताकि आपके जो study करने का एक level हो बनता रहें, और आपने confidence भी बनत दिया, so thank you for watching this video, और अगर आपको further कोई information की ज़रो थे, तो definitely आप अपने queries को comment box में message करके पोच सकते हैं, okay, thank you for today, आज के लिए इतना ही,